आज हम बनाना सीखेंगे एक चॉकलेट केक। आप black forest भी बोल सकते हो। मैंने इसको स्क्वायर साइज़ में आपको दिखाया है। ये डेढ़ किलो का केक है जो मैंने आपको करके दिखाया है। मैं इसमें ये दिखाना चाहती हूँ कि कितना सिंपल से आप बना के कस्टमर को दे सकते हो। इतना ये नहीं है कि आपको बहुत सारा गार्निशिंग आना चाहिए, इतना नहीं है। बस सिंपल से आप डिज़ाइन करो, आप कस्टमर को दे सकते हो। ठीक है, तो चलिए देखते हैं।
यहाँ पर मैंने 500 ग्राम प्रीमिक्स लिया है, 50 ग्राम ऑयल लिया है, रिफाइंड ऑयल, और 300 ग्राम मैंने पानी लिया है। सबसे पहले एक बोल के अंदर प्रीमिक्स को डालेंगे। अब इसके अंदर पानी डाल देंगे। अब इसको बीटर से थोड़ा सा मिक्स करेंगे। अब प्रीमिक्स पानी के साथ चिपक चुका है। अब चलिए बीटर को स्टार्ट करके बीटिंग करते हैं। एकदम स्लो स्पीड में करना है। अब इसके अंदर रिफाइंड ऑयल को डाल देते हैं जो कि 50 ग्राम है। अब इसको एकदम स्लो स्पीड में बीट कर लेते हैं ताकि ऑयल बैटर के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। अब मैं इस बैटर को 8 बाई 8 इंच का एक स्क्वायर टिन में डाल देती हूँ। ये देखिए, बैटर को मैंने अच्छे से पोर कर लिया है और चारों तरफ से इक्वली स्प्रेड कर दिया है। अब थोड़ा सा टैप करके इसको ओटीजी के अंदर 170 डिग्री पर 30 टू 35 मिनट्स के लिए बेक करने के लिए रखूँगी। ये देखिए, ये बेकिंग टेम्परेचर 170 पे सेट है और ये बेकिंग मोड पे है और ये 40 डिग्री सेंटीग्रेड मैंने दिया हुआ है। ये मोडे ब्रांड का डार्क कंपाउंड है। इसको छुरी से हम लोग चॉप कर लेंगे और इसको केक डेकोरेशन के लिए यूज़ करेंगे। तो चलिए इसको चॉप कर लेते हैं। अब इस नाइफ से इसको ऐसे ही हम छोटा-छोटा टुकड़ा कर लेंगे ताकि इसको लेयर और आउटर साइड में गार्निशिंग के लिए यूज़ कर सकें।
अब मैंने क्रीम को बीट कर लिया है। अब क्रीम के अंदर मैं वनीला एसेंस डालूँगी। ये मेरा जो वनीला एसेंस है ये थोड़ा सा गाढ़ा है, इसलिए मैं थोड़ा डालती हूँ। अगर आप थोड़ा ज़्यादा लिक्विड वाला डाल रहे हो तो इसकी डबल क्वांटिटी आपको डालना है। अब इसको स्पैचुला से मिक्स कर लेते हैं ताकि एसेंस पूरे क्रीम के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इस क्रीम को मैं एक पाइपिंग बैग में भर लूँगी, जिससे कि केक आइसिंग करना बहुत इजी हो जाएगा। केक को बेक करने के बाद मैंने ठंडा होने के लिए इसको छोड़ दिया था। केक एकदम ठंडा हो गया है। अब इसको साइड का ये जो बटर पेपर है इसको निकाल लेते हैं। साथ में ये बॉटम साइड में जो बटर पेपर है उसको भी निकाल लेते हैं। अब केक का ये जो टॉप पोर्शन है इसको ट्रिम करके निकाल लेंगे। अब मैं इसकी तीन लेयर बनाऊंगी। जब भी आप केक को कटिंग करें तब भी आपका लेफ्ट हैंड जो है उसको केक के ऊपर रखें, जिससे केक इधर उधर ना भागे। कटिंग करते समय थोड़ा सा इधर उधर हो गया था, इसलिए इसको बोर्ड के सहायता से ऐसे ही निकाल लेंगे। अब और एक लेयर कट कर लेंगे। हमेशा तीनों लेयर को आपको इक्वली काटना है। जब भी केक लेयर को कट करें अपना बायां हाथ केक के ऊपर रखें, इससे केक आगे पीछे या ऐसे हिलेगा नहीं। अब मैंने तीनों लेयर को कट कर लिया है। अब केक बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा क्रीम लगा के उसको स्पैचुला से स्प्रेड कर देंगे। अब इसके ऊपर मैं मिडिल वाला जो लेयर है उसको रखूँगी। आपको एकदम बीचों बीच रखना है। बॉटल में थोड़ा सा पानी और वनीला एसेंस डाल के मैंने मिक्स कर लिया था। अब इसको अच्छे से केक लेयर के ऊपर स्प्रिंकल करेंगे, फिर क्रीम लगाएंगे। ये देखिए स्क्वायर केक में मैं कैसे लेयर के अंदर क्रीम को लगा रही हूँ।
अब मैं इसको स्पैचुला से अच्छे से आगे पीछे साइड टू साइड करके मिक्स कर दूँगी। आप चाहो तो स्केल से भी ये काम कर सकते हो। पिछले वीडियो में मैंने दिखाया है कि स्केल से कैसे आप आइसिंग करोगे। अब क्रीम के ऊपर चॉकलेट के जो छोटे छोटे टुकड़े किए थे, इसको थोड़ा सा हम डाल देंगे, ताकि जब केक को कट करके खाएँ तो मुंह में थोड़े थोड़े से चॉकलेट के चंक्स आएँ। अब इसके ऊपर मैं फर्स्ट लेयर को रख देती हूँ। थोड़ा सा पोजीशन को देख लेना है, बीचों बीच आपको रखना है बराबर से। अब इसके ऊपर भी हम एसेंस का जो सिरप बनाए थे उसको डालेंगे। अब इसके ऊपर मैं क्रीम को लगा दूंगी जैसे दूसरे लेयर में लगाया था। ये आपकी मर्जी है, आपको एक कस्टमर को पूछना है कि इसके लेयर के अंदर आपको कितना क्रीम लगाना है, मतलब अच्छे से क्रीम लगाना है कि एक पतली सी लेयर लगानी है, ये आपको कस्टमर को पूछ के रखना पड़ेगा। चलिए मैं स्पैचुला से इसको, ये जो गैप है इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अब इसको स्पैचुला से थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं। ये डेढ़ किलो का केक बनेगा। अब इस लेयर के ऊपर भी चॉकलेट के छोटे-छोटे टुकड़े डालेंगे। अब इसके ऊपर मैं थर्ड लेयर को रख देती हूँ। थर्ड लेयर जो है केक का बॉटम पोर्शन में जो पार्ट था वही मैंने एकदम टॉप में रखा है। चारों तरफ से अच्छे से देख लेंगे कहाँ पे बाहर निकला है कि क्या। अब पाइपिंग बैग से पहले जो जगह पे थोड़ा सा ऊंचा नीचा हुआ है ऐसे ऊपर उठा के वहाँ पे क्रीम लगा देंगे। मिडिल लेयर में जो स्पंज होता है वो टॉप और बटन लेयर के हिसाब से थोड़ा सा डोम साइज मतलब थोड़ा छोटा होता है, इसलिए ऐसे क्रीम को मिडिल लेयर के पास देना पड़ता है जिससे वो बराबर हो जाए। अब इसके ऊपर ये एसेंस सिरप को स्प्रिंकल करेंगे।
अभी पाइपिंग बैग में क्रीम को फिर से हम लोग साइड से डालना स्टार्ट करेंगे। अभी एक स्पैचुला की मदद से इसको स्प्रेड करेंगे इस क्रीम को। ज़्यादातर आपको ख्याल रखना पड़ेगा कि इसके कॉर्नर्स को आपको शार्प करना पड़ेगा, इसका जो एजेस है इनको आपको शार्प करना पड़ेगा। जितना क्रीम था मैंने उसको स्प्रेड कर दिया है। अब दोबारा से क्रीम को इसके ऊपर लगा देंगे। आपको मैं बार-बार बोलती हूँ कि यहाँ पे आपको गैप नहीं छोड़ना है बिल्कुल भी। ध्यान दीजिए, मैं जैसे दे रही हूँ आपको वैसे ही देना है। ऐसे करते करते आप पूरा केक के ऊपर क्रीम को लगा देंगे अच्छे से। अब स्पैचुला की मदद से क्रीम को ऐसे थोड़ा सा साइड टू साइड करना है, जिससे क्रीम हर जगह बराबर में पहुंचेगी, कहीं पे ऊंचा कहीं पे नीचा ऐसे नहीं रहेगा। जब आपको लगे कि, कि क्रीम हर जगह सही से पहुंच गया है तब आपको स्पैचुला से ऐसे करना है, एक तरफ को ऐसे आपको करना है। अभी साइड को भी ऐसे ही कर लेते हैं, आगे पीछे करते हुए क्रीम को स्प्रेड कर देंगे। खास करके आपको कॉर्नर्स को ध्यान देना है और जहाँ पे थोड़ा सा क्रीम की ज़रूरत है वहाँ पे मैं थोड़ा सा क्रीम ला के लगा रही हूँ। नए नए में आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन जैसे जैसे समय बढ़ता जाएगा वैसे ही आपका टाइम कम होता जाएगा। आप बहुत जल्दी इसको कर पाओगे। ये सबके साथ होता है।
जिस जगह पर थोड़ा सा नीचा रहता होगा उसी जगह पे थोड़ा सा मैं क्रीम लगा देती हूँ और फिर से उसको स्प्रेड कर देती हूँ। स्क्वायर साइज़ के केक में पीसेस बहुत अच्छे निकलते हैं, इसलिए ज़्यादातर कस्टमर को स्क्वायर साइज़ केक पसंद आता है। अभी केक कम को अच्छे से इसके ऊपर ऐसे चलाएंगे ताकि साइड में एक डिज़ाइन बन जाए। जब भी आप केक कॉम को यूज़ करें आपको पानी में एक बार इसको डुबाना चाहिए और उसके बाद ही कीजिएगा। अब इस साइड से जो भी एक्स्ट्रा क्रीम ऊपर आया था उसको क्लीन कर देते हैं। अभी आप लोग बिगनर हो इसलिए मैं आपको वैसी ही डिज़ाइन दिखा रही हूँ जिसमें टॉप पोर्शन एकदम क्लीन ना हो तब भी चल जाएगा। ये सेम वैसी ही एक डिज़ाइन है, इसके ऊपर चॉकलेट जाएगा, इसलिए आपका ये टॉप पोर्शन एकदम क्लीन ना हो तब भी चल जाएगा। अभी मैं एक एन वन नोज़ल से ये फ्लावर बना दूंगी। सारे फ्लावर को एक ही साइज़ के आपको बनाना है ताकि लाइन प्रॉपर दिखे।
इससे पहले मैंने इसके ऊपर थोड़े से जो शुरू में चॉकलेट्स को चॉप किया था उसको डाल दिया है, जो कि स्किप हो गया है। अब तक जो भी केक्स मैंने सिखाए हैं सारे इसी एन वन नोज़ल से और स्टार नोज़ल से ही सिखाए हैं, ताकि आप इजीली डिजाइन्स कर सको और सेलिंग स्टार्ट कर सको। अगर शुरुआत में आप मुश्किल में जाएंगे तो फिर आपको ये मुश्किल लगेगा, फिर आप इसमें एंटर करना ही नहीं चाहोगे। तो इसलिए पहले आप ये रोजेट से स्टार्ट कीजिए, फिर उसके बाद रोज़, सनफ्लावर, ये सब फ्लावर सीख जाएंगे। अब मैं उसी स्टार नोजल से ये बॉर्डर बना लेती हूँ। ये लगभग सारे केक्स में मैंने ऐसा ही बॉर्डर दिखाया है, क्योंकि दुकान में ज़्यादातर आप देखेंगे इसी डिज़ाइन का बॉर्डर रहता है। पहले आप एक डिज़ाइन को अच्छे से प्रैक्टिस कर लें, हाथ बिठा लें, फिर दूसरे डिज़ाइन में जाएं। अब मैं इसके ऊपर कैडबरी का जो शॉर्ट्स वाला चॉकलेट है इसको रख देती हूँ। आप चाहो तो इसके ऊपर चेरी भी लगा सकते हो। चेरी इसमें लगाने के बाद थोड़ा सा इससे अच्छा लुक चेरी में आता है, लेकिन किसी किसी कस्टमर को चेरी पसंद नहीं होता है तो वहाँ पे हमें चॉकलेट देना पड़ता है, क्योंकि ये black forest और चॉकलेट केक है। आप चाहो तो गार्निशिंग बना के भी पुट कर सकते हो। अब इसके ऊपर जो गैप है इसको मैं थोड़े से चॉकलेट से कवर कर लेती हूँ, जिसको हमने शुरू में कट किया था नाइफ से। चॉकलेट को हाथ में डालने से ये टूट रहे थे, एकदम चूरा हो जा रहा था, इसलिए मैं इसको इसी पॉलीथीन के ऊपर चॉकलेट के रैपर के ऊपर से डाल रही हूँ। आप स्पून से भी डाल सकते हो। ये लीजिए, आपका डेढ़ किलो का black forest cake या चॉकलेट केक रेडी है।
चलिए, आपको कैसा लगा केक का जो मैंने प्रोसीजर दिखाया, आप लोगों को कैसा लगा? एकदम सिंपल ना, तो आप लोग बनाइए इसको और सेल कीजिए, ठीक है। ये डेढ़ किलो का केक था। अगर स्क्वायर साइज का कोई केक ऑर्डर आता है तो उसको उसके पीसेस करने के लिए बहुत आसानी होती है सर्व करने के लिए, लेकिन ज़्यादातर लोग स्क्वायर साइज में ऑर्डर रखना भी नहीं चाहते, क्योंकि उसमें उसका जो कॉर्नर है उसको शार्प करने में थोड़ा टाइम लगता है। लेकिन आप ट्राई कीजिए, बनाइए और सेल करने की कोशिश कीजिए।